हेल्लो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? क्या आज आप कुछ नया सीखने के लिए तैयार हैं? बहुत बढ़िया! 101 से 500 तक की संख्याओं को पढ़ना, गिनना और लिखना इस वीडियो में हम सीखेंगे 101 से 500 तक की संख्याओं को पढ़ना, गिनना और लिखना अच्छा बच्चों, ये बताओ कि बेस्ट अन ब्लॉक से संख्या सौ कैसे दर्शाते हैं? अ, सैक्डे के कॉलम में सैक्डे की एक हरी प्लेट लगा कर दीदी और दहाई और इकाई के कॉलमों को खाली छोड़ देते हैं अच्छा अब ये बताओ कि सौ के बाद क्या आता है? एक सौ एक दीदी हाँ, सौ के बाद आती है संख्या एक सौ एक अब एक सौ एक को बेस्ट अन ब्लॉक से दर्शाना हो तो तो सौ के लिए यहां सैकडा की प्लेट लगी हुई है तो अब इसमें एक और ब्लॉक मिलाया तो यह हो गए एक सौ एक सौ और एक एक सौ एक अब इसे लिखेंगे कैसे? एक सौ एक लिखने के लिए सैकडा में लिखेंगे एक दहाई में 0 और एकाई में 1 ठीक? जी डी डी अब एक और ब्लॉक में लाया तो हो गए 102 इससे कैसे लिखेंगे? हम सैक्डा में लिखेंगे 1, दहाई में 0 और एकाई में 2 शाबाश एक दम सही अब इसी तरह बन जाएंगी हमारी आगे की संख्याएं 102 और एक 103 103 और एक हुआ 104 104 और एक हुआ 105 105 और एक हुआ 106 106 और एक हुआ 107 107 और एक हुआ 108 108 और एक हुआ 109 109 और एक हुआ 110 यहां भी हम इकाई के 10 ब्लॉक्स को दहाई की एक नीली पट्टी से बदलेंगे तो 110 यानि सैक्डे की एक प्लेट और दहाई की एक नीली पट्टी फिर एक ब्लॉक और बढ़ाने पर हो गए 111 110 और एक 111 112 और एक 112 112 और एक 113 113 और एक 114 114 और एक 115 115 और एक 116 116 और एक 117 117 और एक 118 118 और एक 119 119 और एक 112 120 देखो बच्चों हम यहाँ एक एक ब्लॉक बढ़ाते जा रहे हैं और अगली संख्या बनाते जा रहे हैं अरे हाँ दीदी तो इसी तरह एक सो नब्बे तक की संख्याएं भी बना लेंगे एक सो नब्बे के बाद दीदी सेक्डे में एक दहाई में 9 और एकाई में 2 सही बताया एक सो बानवे के बाद एक सो तिरानवे एक सो चोरानवे एक सो पिच्चानवे एक सो च्यानवे एक सो सत्तानवे एक सो अठानवे और फिर एक सो निन्यानवे 199 में जब इकाई का एक और ब्लॉक मिलाएंगे तो इकाई में 10 ब्लॉक्स हो जाएंगे यहां हम इकाई के 10 ब्लॉक्स को दहाई की एक नीली पट्टी से बदल कर उसे दहाई के कॉलम में ले जाएंगे फिर दहाई में भी दस नीली पटियां हो गए जिन्हें हम सैक्डे की प्लेट से बदल देते हैं और वो सैक्डे के कॉलम में चली जाएगी तो अब यहां हो गई सैक्डे की दो हरी प्लेटें तो यानी सैक्डे की दो प्लेटें सैक्डे में दो, दाहाई में जीरो और इकाई में भी जीरो हाँ ये हो गया दो सव आब आगे की संख्याओं के लिए फिर से एक-एक ब्लॉक बढ़ाएंगे तो दो सो से दो सो डस दो सो ग्यारह से दो सो बीस दो सो इकीस से दो सो तीस दो सो इकतीस से दो सो चालीस दो सो एक तालीस से दो सो पचास दो सो इक्यावन से दो सो साथ अब बताओ दो सो नब्बे के बाद कौन सी संख्या आएगी? आ, दो सो इक्यानवे हाँ, दो सो इक्यानवे फिर दो सो बानवे दो सो तिरानवे दो सो च्वरानवे दो सो पिच्यानवे दो सो च्यानवे दो सो सत्तानवे दो सो अठानवे दो सो निन्यानवे अच्छा ये बताओ दो सो निन्यानवे को कैसे लिखेंगे सैक्रे में दो, दहाई में नौ और इकाई में भी नौ एक दम ठीक अब दो सो निन्यानवे में एक और ब्लॉक मिलाने पर यहां इकाई के 10 ब्लॉक हो जाने पर वो दहाई की पट्टी में बदल कर दहाई के कॉलम में जाएगी और वहां भी दहाई की 10 पट्टियां सैकड़े की प्लेट में बदल कर सैकड़े के कॉलम में चली जाएगी यानि तीन सो को हम दिखाएंगे सैकडे की तीन हरी प्लेटों से अब तीन सो के बाद आया तीन सो एक तो यहां भी एक एक ब्लॉक बढ़ा कर संख्याएं बन जाएंगी तीन सो से तीन सो दस तीन सो गया तीन सो ब्लॉक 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 तीन सो पचालीस, तीन सो एक तालिस से तीन सो पचास, तीन सो एक क्यावन से, 360 361 360 371 380 381 390 390 400 अब बताओ 400 को बेस्टन ब्लॉक से कैसे दिखाएंगे 399 में इकाई के 9 ब्लॉक्स हैं जब हम इन में एक और ब्लॉक मिलाएंगे तो यहाँ इकाई के 10 ब्लॉक हो जाने पर वो दहाई की पट्टी में बदल कर दहाई के कालम में चली जाएगी और वहाँ भी दहाई की 10 पट्टियां सेक्डे की प्लेट में बदल कर सेक्डे के कालम में चली जाएगी यानि 400 को हम दिखाएंगे सेक्डे की 4 हरी प्लेटों से शाबाश बच्चों अब इसी क्रम के अनुसार आगे की संख्याएं बन जाएंगी ठीक 400 सीट 410 411 सीट 400 बीस 421 सिट 430 431 सिट 440, 441 सिट, 450, 451 सिट, 460, 461 सिट, 470, 471 सिट, 480, 481 सिट, 490, 490 से 500, यहां भी 499 में एक ब्लॉक बढ़ाने पर इकाई के 10 ब्लॉक दहाई की पट्टी में बदल कर दहाई के कॉलम में चली जाएगी, फिर दहाई की 10 पट्टियां सेकड़े की प्लेट में बदल कर सेकड़े के कॉलम में चली जाएगी, और 500 के लिए हो जाएगी सेकड़े की 5 हरी प्लेटें. देखो बच्चो, अब हमने अपने जादू के पिटारे से निकाल लिए प्लेट मनी. अब मुझे ये बताओ कि इस इकाई दहाई टेबल में मैंने प्लेट मनी से कौन सी संख्या बनाई है? अ, समझ नहीं आ रहा दीदी. मैंने इकाई में रखे हैं एक रुपए के 6 नोट तो इकाई के खाने में लिख देंगे 6 दहाई में हैं 10 रुपए के 4 नोट तो दहाई के खाने में हम लिख देंगे 4 फिर सैकडे में रखे हैं 100 रुपए के 2 नोट तो सैकडे के खाने में हमने लिख दिया 2 अब बताओ कौन सी संख्या बनी 246 दीदी बिलकुल सही बच्चों अब ये बताओ कि 349 को अंकों में कैसे लिखेंगे पहले सैक्टे में 3, फिर दहाई में 4 और फिर इकाई में 9 सही बताया अब बताओ इसे बेस्ट और ब्लॉक्स की मदद से कैसे दिखाएंगे हम लगाएंगे इकाई के लिए 9 पीले ब्लॉक्स फिर दहाई के लिए 4 नीली पट्या और सैक्रे के लिए 3 हारी फ्लेटे एक डम ठीक वाह बच्चों आपने 101 से 500 तक संख्याओं को पढ़ने गिनने और लिखने की अवधारणा को अच्छी तरह से समझ लिया है अब आपको गतिविधिया भी करनी हैं जिससे आप खेल खेल में इस अवधारणा को और अच्छे से समझ पाओगे और हाँ इसके बाद वर्ग बुक में दिये प्रश्णों का खूब अभ्यास करना ठीक है ओके बच्चों बाई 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 बच्चों अब मैं जाती हूँ कल फिर मिलने आती हूँ इंग्लिश में अब होंगी बाते मैं सिखेंगे हास्ते गाते पहली किस्से और कहानी सुनना अब तुम मेरी जुबानी बात पड़ी है सीधी सीधी मैं हूँ आपकी संबंधिदी आपको ये वीडियो देखकर मज़ा आया ना अगर आप इस वीडियो से संबंधित अन्य संसाधन जैसे की अन्य वीडियो, गतिविधिया, क्विज इत्यादी देखना चाहते हैं तो अब ही डाउनलोड करें संपर्क स्मार्ट शाला मोबाईल अप्लिकेशन और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे जरूर लाइक करें और भी नए नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना न भूलें मिलते हैं बहुत जल्द यूट्यूब और संपर्क स्मार्ट शाला अप पर